नमस्कार मित्रों, मैं S Kumar result Setu में आपका स्वागत करता हूं। हम लोग height and distance से संबंधित कंसेप्ट को पढ़ चुके हैं, उसके बाद में उससे संबंधित 10 प्रश्नों को भी हम लोग सोल्व कर चुके हैं। आज हम लोग उससे आगे बढ़ते हैं कुछ प्रश्नों को सोल्व करने के लिए। अगर इस प्रकार के प्रश्नों को आप खुद से सोल्व कर पा रहे हैं तो इसका मतलब आपका height and distance का कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुका है और आप किसी भी प्रतियोगी परीक्षा में जो प्रश्न पूछे जा रहे हैं आप उसको सोल्व कर लीजिएगा। तो मैं चाहूंगा कि पहले आप इस वीडियो को यहीं पे पॉज कीजिए और इस प्रश्न को आप खुद से सोल्व कीजिए और हमारे द्वारा बनाए गए सॉल्यूशन से मिलान जरूर कीजिए। अब ध्यान दीजिएगा, इस क्वेश्चन को हम लोग सोल्व करते हैं। कहता है कि भूतल से 5000 मीटर की ऊंचाई पर उड़ता हुआ एक विमान एक क्षण को एक अन्य विमान के ऊर्ध्वाधर ऊपर उड़ता है और तब भूतल के एक बिंदु से दोनों विमानों के उन्नयन कोण क्रमशः 60 डिग्री तथा 45 डिग्री हो जाते हैं। तदनुसार उस क्षण दोनों विमानों के बीच की ऊर्ध्वाधर दूरी कितनी है। अब ध्यान से समझिएगा, क्वेश्चन कह रहा है कि यहां पर धरती से, भूतल से, यानी कि 5000 मीटर की ऊंचाई पर एक विमान उड़ रहा है। यहां से यहां तक की जो दूरी है वो 5000 मीटर है। कह रहा है कि एक क्षण को एक अन्य विमान के ऊपर उड़ता है, यानी कि एक और विमान यहां है और इसके ऊपर यह उड़ता है। तब भूतल के एक बिंदु से, मान लीजिए कहीं पर इस यहां ये भूमि पर एक बिंदु है, दोनों विमानों के उन्नयन कोण क्रमशः, यानी कि यहां पर जो विमान है इसके साथ, इसके साथ 60 डिग्री का कोण बनता है, इसके साथ 60 डिग्री का कोण बनता है और तथा 45 डिग्री का कोण बनता है, यानी कि इसके साथ जो है 45 डिग्री का कोण बनता है। तो कह रहा है कि तदनुसार उस क्षण दोनों विमानों के बीच की दूरी क्या होगी, यानी कि इन दोनों के बीच की दूरी हमको ज्ञात करना है। अब ध्यान से समझिएगा, यहां पर ये 90 डिग्री हो गया, 90 डिग्री हो गया तो 90 डिग्री हो गया तो अगर एक कोण 45 डिग्री है तो यहां का भी कोण जो होगा ये 45 डिग्री हो जाएगा, और यह 90 डिग्री है, सॉरी ये 60 डिग्री है तो यहां पर भी 30 डिग्री हो जाएगा और यह 180 कंप्लीट करेगा। इस फिगर को आप चाहे तो आप ऐसे भी बना सकते हैं, अगर आप, ताकि आपको समझने में ज्यादा आसानी हो जाएगी। 45 डिग्री, उसके बाद में ये हमारा हो जाएगा 30 डिग्री, और यहां से लेकर और यहां तक का जो दूरी है ये हमको दिया हुआ है पांच हजार मीटर, और यहां से यहां को हमको ज्ञात कर लेना। अब ध्यान से देखिएगा, पैंतालीस मतलब ये हो जाएगा x, तो ये भी हो जाएगा हमारा x, और यह देखिए x होगा तो यहां से यहां तक कितना हो जाएगा, यहां से यहां तक हमारा हो जाएगा, यहां से यहां तक हो जाएगा रूट रूट थ्री एक्स। अब यहां के मान को देखिए, यहां से ये प्राप्त है हमको, तो इस मान को घटाएंगे तो यह मान आएगा एक्स थ्री माइनस वन। अब देखिए ध्यान से, यहां से यहां तक हमको मान ज्ञात है और इस मान को हमको क्या करना है, ज्ञात करना है। तो इधर कहीं पर हम लोग अब इसको सोल्व कर लेते हैं। हम इसको लिख सकते हैं अब कि रूट में थ्री एक्स का मान जो दिया गया है वह पांच हजार मीटर दिया गया है, तो एक्स का मान कितना हो जाएगा, पांच हजार मीटर बटा में रूट थ्री हो जाएगा। अब ध्यान से समझिएगा, इसको इधर साइड कर दिए, खैर रहने दिए तो भी कोई दिक्कत नहीं है। अब हमको ये वाला मान चाहिए, यानी कि x root three minus one. अब इसमें क्या करेंगे, इसी मान से हमको गुना कर देना है, पांच हजार बट्टा में रूट थ्री और हो जाएगा थ्री माइनस वन। अब ध्यान से देखिएगा, जब इसको इसमें गुना करेंगे तो इससे कैंसिल हो जाएगा और इसमें जाके यहां से इसके साथ बटा हो जाएगा, यानी कि पांच हजार one minus one by root three metre हमारा आंसर हो जाएगा। यानी कि यहां से यहां के बीच की जो दूरी है ये है, यह है दोनों विमानों के बीच की दूरी पांच हजार into one minus one by root three metre, और यही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर सी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न जो है, इस प्रश्न को भी आप पहले खुद से बनाने की पूरी कोशिश कीजिए, उसके बाद वीडियो को आगे बढ़ाइए। ध्यान से देखिए क्वेश्चन क्या कहता है, कह रहा है कि दो ऊर्ध्वाधर खंभों के बीच की दूरी साठ मीटर है, उनमें एक खंभे की ऊंचाई दूसरे से दोगुनी है, उन खंभों के आधारों के जड़, जोड़ने वाली रेखा के मध्य बिंदु से उन खंभों के शीर्ष बिंदुओं के उन्नयन कोण परस्पर पूरक हैं, तदनुसार उन खंभों की ऊंचाई कितनी है। ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को हम लोग कैसे सोल्व करेंगे। यह हमारे पास एक खंबा हो गया और ये दूसरा खंबा हो गया और यह एच का है तो यह टू एच का है। बोला गया है क्वेश्चन में कि दूसरे से दुगुनी है, यानी एक एच है तो एक टू एच है, या कुछ भी कह सकते हैं इसके हाइट को। अब ध्यान से देखिएगा, उसके बाद बोला है कि मध्य बिंदु से, यानी कि यहां पर मध्य बिंदु का बात कर रहा है और यहां से यहां तक का हमको दो ऊर्ध्वाधर खंभों के बीच की दूरी साठ मीटर दिया हुआ है, तो इधर भी तीस हो जाएगा और इधर भी तीस हो जाएगा। मध्य का बात कर रहा है, बीच का बात कर रहा है। और यहां से यहां से इन दोनों का उन्नयन कोण जो है वो परस्पर पूरक है, यानी कि एक थीटा है तो एक 90 माइनस थीटा है, यानी इन दोनों का योग कितना होना चाहिए, 90 डिग्री होना चाहिए। अब ध्यान से देखिएगा, अब यहां से हम लोग लेंगे टेन नब्बे माइनस थीटा, टेन नब्बे डिग्री माइनस थीटा बराबर, तो क्या हो जाएगा हमारे पास, हम जानते हैं कि टेन थीटा बराबर होता है पी बाई बी, यानी कि लंब बटा आधार होता है। तो ये हो जाएगा टू एच बटा तीस बचेगा, इक्वेशन नंबर इसको आप एक कह सकते हैं। यहां पर फिर देखिएगा ये हो जाएगा tan theta, tan theta, tan theta बराबर क्या हो जाएगा एच बटा तीस, और इक्वेशन नंबर दो हो जाएगा। दोनों इक्वेशन को गुना करेंगे, जैसे ही हम लोग गुना करेंगे तो हमें प्राप्त होगा टेन नब्बे minus theta into tan theta, फिर टू एच बटा तीस गुना एच बटा तीस हो जाएगा। अब देखिए इससे इसको हम लोग कैंसिल कर सकते हैं तो यहाँ पंद्रह आ जाएगा, और देखिए इसका जो मान होगा वन होगा, हम पीछे कई बार बता चुके हैं। अब इन दोनों को इधर लाके गुना कर सकते हैं तो हमारे पास क्या बचेगा, बनेगा पंद्रह गुना तीस बराबर एच स्क्वायर। जब स्क्वायर है तो इस साइड में आएगा तो इसका वर्गमूल निकलेगा, तो एच बराबर ध्यान से देखिएगा इसमें एक पंद्रह छिपा हुआ है तो दो पंद्रह में से एक पंद्रह बाहर निकल जाएगा और यहां बच जाएगा दो, तो इसका रूट में लगा देंगे, यानी एच का मान हमारे पास निकल गया। एच का मान आ गया पंद्रह इंटू रूट टू मीटर। अब ध्यान से समझिएगा, तो एक एच का मान तो हमारे पास आ गया कितना, पंद्रह रूट टू मीटर, और हमसे एक टू एच का भी पूछा जा रहा है, तो टू एच बराबर क्या हो जाएगा, इधर से दोगुना कर देंगे, तीस रूट टू मीटर हो जाएगा। और जिस ऑप्शन में यह दोनों मान दिया गया है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर डी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न, इस प्रश्न को भी आप पहले खुद से बनाइए, उसके बाद ध्यान से देखिएगा क्वेश्चन क्या कहता है। कह रहा है कि पृथ्वी से 3125 मीटर की ऊंचाई पर उड़ते हुए एक विमान दूसरे विमान के नीचे से ऊर्ध्वाधर स्थिति में गुजरता है। उस क्षण उन दोनों विमानों के पृथ्वी के एक बिंदु से बने उन्नयन कोण 30 डिग्री तथा 60 डिग्री हो जाते हैं। तदनुसार उस क्षण उन दोनों विमानों के बीच की दूरी कितनी होगी। इस को-, इस प्रकार के क्वेश्चन हम इस क्वेश्चन के तुरंत एक बाद जो क्वेश्चन है उसके तुरंत, यानी कि इसमें पहला जो क्वेश्चन है सेम हूबहू क्वेश्चन है। अब क्वेश्चन को समझना है।
पृथ्वी से इतना 3125 मीटर की ऊंचाई पर उड़ते हुए एक विमान दूसरे विमान के नीचे से ऊर्ध्वाधर है, यानी कि ध्यान दीजिएगा एक विमान यहां है तो एक विमान हमारे पास यहां है, लेकिन पृथ्वी से यहां पर मान लीजिए हमारे साथ पृथ्वी हो गई, तो कह रहा है कि यहां से यहां से यहां तक का ऊंचाई दिया हुआ है इस बार हमको 3125 मीटर की ऊंचाई पर उड़ रहा है। उसके बाद कह रहा है कि इसके साथ जो कोण बन रहा है वो 30 डिग्री का उन्नयन कोण बन रहा है और इसके साथ जो बन रहा है वो 60 डिग्री का कोण बन रहा है, ऐसे लिख दिए हम यहां पर। तो पूछ रहा है कि इन दोनों विमानों के बीच की दूरी क्या है, ये ये हमसे पूछा गया है और इस बार ये मान दिया गया है। अब ध्यान से समझिएगा, अगर इस मान को अगर यहां से हम देखें ये पूरा कोण 60 डिग्री हो गया तो ये कोण कितना हो जाएगा हमारे पास 30 डिग्री हो जाएगा, और ये 30 डिग्री है तो ये कोण हमारे पास कितना हो जाएगा 60 डिग्री हो जाएगा। अब इस चीज को आप चाहें तो आप ऐसे भी बना सकते हैं, दोनों एक ही बात है, कोई दिक्कत इसमें नहीं है। ये कोण हो जाएगा हमारे पास 60 डिग्री और ये हो जाएगा हमारे पास 30 डिग्री। और ये वाला पार्ट दिया गया है, ये ये ध्यान दीजिएगा, ये वाला ये मान हमको दिया गया है, यहां पर जो मान है ये दिया गया है, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारे पास रूट थ्री एक्स, तो ये हो जाएगा एक्स, और यहां से देखें तो ये ज्यों का त्यों रहेगा, तो यहां से यहां तक आ जाएगा हमारे पास थ्री एक्स। तो अब ध्यान से देखिएगा ये वाला मान हमको दिया गया है, यानी कि यहीं पे लिख देते हैं एक्स बराबर तीन हजार एक सौ पच्चीस मीटर। तो ध्यान से देखिएगा थ्री एक्स में से एक्स चला जाएगा तो ये मान, ये दूरी कितना है टू एक्स है, तो यानी कि टू एक्स बराबर कितना हो जाएगा छह हजार दो सौ पचास मीटर, और जिस ऑप्शन में है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर डी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं। अगला जो हमारे पास प्रश्न है कहता है कि 15 फीट ऊंचा एक खड़ा खंबा कुछ ऊंचाई पर टूट गया और उसका ऊपरी भाग जो पूरी तरह अलग नहीं हुआ पृथ्वी को 30 डिग्री के कोण पर स्पर्श करता है, खंबा कितनी ऊंचाई पर टूटा है? बहुत आसान क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। मान लीजिए कि हमारे पास यह एक खंबा है और यहां से यहां तक इसकी जो आ, लंबाई दिया गया है वो 15 फीट दिया गया है और यह पृथ्वी है और यह खंबा यहां से टूट गया, यहां से टूट गया तो टूट गया तो यहां से पूरी तरह नहीं टूटा है और यहां पर आके पृथ्वी को टच कर रहा है, तो इसका मान जो है 30 डिग्री हमको दिया हुआ है, यहां पर जो कोण बन रहा है। अब ध्यान से समझिएगा, तो हमने आपको बताया था 30 डिग्री में क्या होगा, ये हो जाएगा x, तो ये हो जाएगा रूट थ्री एक्स और ये कितना हो जाएगा टू एक्स। अब ध्यान से देखिएगा यही मान यहां से आया है, जब यह बड़ा था तो यानी कि यह यहां से यहां तक की लंबाई बराबर ये लंबाई, यानी दो एक्स और ये कितना जाएगा तीन एक्स।
तीन एक्स बराबर पंद्रह फीट, तो एक्स का मान कितना आ जाएगा, पांच फीट। अब समझिएगा क्या बोलता है, खंभा कितनी ऊंचाई पर टूटा है, यानी कितनी ऊंचाई से टूट गया है, यानी कि यहां से लेकर कितना खड़ा है, जहां से टूट गया है, यानी कि यहां से तो टूट गया है तो कितना पर बचा हुआ है ये पूछ रहा है, यानी हमको सिर्फ इसका ऊंचाई पूछ रहा है, यानी एक्स का मान पूछ रहा है, तो पांच फीट और यही हमारा आंसर हो जाएगा। बहुत आसानी से यह जब समझ जाइएगा चीजों को तो बहुत आसानी से क्वेश्चन हमारा सोल्व हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर बी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं। अगला जो हमारे पास प्रश्न है वो बिल्कुल बेसिक का समझिए कि यह प्रश्न है। ध्यान से देखिए क्या कहता है कि एक मीनार का उसके मूल आधार यानी कि पाद से 50 मीटर दूरी से उन्नयन कोण 30 डिग्री है, तदनुसार उस मीनार की ऊंचाई कितनी होगी। बहुत आसान क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। यह एक हमारे पास मीनार है और यह मीनार का पाद यानी मूलाधार जड़ हो गया, और यहां से बोल रहा है 50 मीटर की दूरी, यानी कि यह दूरी दिया हुआ है 50 मीटर की दूरी है, से उन्नयन कोण यानी कि यहां से यह कोण 30 डिग्री है, तो हमसे पूछ रहा है मीनार की ऊंचाई, इसकी हाइट बराबर व्हाट. बस हो गया, कितना आसान है। ये कितना हो जाएगा हमारे पास, एक्स हो जाएगा, ये कितना होगा रूट थ्री एक्स हो जाएगा, और ये हमारे पास टू एक्स हो जाएगा। अब हमसे हमारे पास यह मान हमको दिया हुआ है, तो यह मान हमको दिया हुआ है रूट थ्री एक्स का मान दिया हुआ है 50 मीटर, तो हमको सिर्फ ये मान चाहिए, एक्स का मान चाहिए, तो एक्स बराबर हमारे पास क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा 50 बट्टा रूट थ्री मीटर, और यही हमारा आंसर हो जाएगा। जिस ऑप्शन में यह दिया गया है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर बी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न जो है हमारे पास कहता है कि कोई 150 मीटर लंबे धागे के साथ पतंग उड़ाता है, यदि पतंग का धागा क्षैतिज रेखा के साथ 60 डिग्री का कोण बनाए तो भूमि से पतंग की ऊंचाई है, यानी कि यह मानकर कि धागा सीधी रेखा में है। अब देखिएगा क्वेश्चन को हम लोग कैसे बनाएंगे, ध्यान से देखिएगा। यह हमारे पास पतंग उड़ रही है, यह, यह क्षैतिज लाइन हो गया, और यहां से, यहां से इसके साथ जो कोण बन रहा है वो 60 डिग्री का कोण बन रहा है, और यही पृथ्वी भी है।
तो कह रहा है कि यहां से यह कितनी ऊंचाई पर है, यह पतंग है तो यह धरती से कितना ऊंचा है, यानी कि इसका मान हमसे पूछा जा रहा है। और हमारे पास ये दिया गया है कि कोई 150 मीटर लंबा, यानी कि इसकी लंबाई इस बार हमको दी गई है, 150 मीटर लंबा दिया गया है। तो ये मान कितना हो जाएगा हमारे पास, ये हो जाएगा रूट थ्री एक्स और ये हो जाएगा हमारे पास एक्स और ये हो जाएगा टू एक्स, यानी कि हमको मान जो दिया गया है वो टू एक्स का मान दिया गया है डेढ़ सौ मीटर, तो एक्स का मान कितना हो जाएगा पचहत्तर मीटर, और यहां पर रूट थ्री से गुना करा दीजिए, रूट थ्री एक्स का मान इधर भी रूट थ्री से गुना कर देंगे, पचहत्तर रूट थ्री मीटर, और जिस ऑप्शन में यह दिया गया है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर बी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न जो ये है, इस प्रकार के हम प्रश्न को बता भी चुके हैं और फिर से इस क्वेश्चन को आप पहले खुद से बनाने की जरूर कोशिश कीजिए, उसके बाद नहीं बनेगा तब इस पर आइए, नहीं तो आप क्वेश्चन को मैं चाहूंगा कि आप खुद पहले बनाइए। एक मीनार के आधार से एक दिशा में दो बिंदु P तथा Q क्रमशः A तथा B दूरी पर स्थित हैं, चाहे दूरी पर हैं। उन बिंदुओं से मीनार के शीर्ष का उन्नयन कोण परस्पर पूरक है, तदनुसार उस मीनार की ऊंचाई कितनी है। अब ध्यान से देखिएगा, ये हमारे पास एक मीनार हो गया और बोला है कि एक दिशा में, यानी कि इस साइड एक दिशा में ये दोनों जाएगा या इस साइड में किसी एक, एक दिशा में ये दोनों बिंदु जाएगा। तो मान लीजिए कि एक बिंदु यहां पर P है और एक बिंदु यहां पर हमारे पास Q है। तो कह रहा है कि यहां से मीनार से P का जो दूरी होगा वो A हो जाएगा और यहां से यहां, यहां से Q की जो दूरी हो जाएगी वो हमारे पास B हो जाएगी। उसके बाद कह रहा है कि मीनार के शीर्ष से जो इसका उन्नयन कोण होगा ये परस्पर पूरक है, यानी कि जोड़ने पर क्या है नब्बे डिग्री है। तो एक हो जाएगा हमारे पास कितना थीटा, तो एक हो जाएगा नब्बे माइनस थीटा। अब ध्यान से देखिएगा, और हमसे यही पूछा जा रहा है कि h बराबर व्हाट, और ये हमारे पास मीनार की ऊंचाई h है। अब हमारे, अब समझिएगा यहां पर इसी h को हमको क्या करना है, ज्ञात करना है। अब ध्यान से देखिएगा, फिर वही चीज करेंगे, टेन वाले मान को हम लगाएंगे। टेन नब्बे माइनस थीटा बराबर हमारे पास प्राप्त होगा h बटा ए, इक्वेशन नंबर एक। उसके बाद हो जाएगा फिर टेन थीटा बराबर हमारे पास प्राप्त होगा h बट्टा पूरा यहां से यहां तक आधार b, इक्वेशन नंबर दो, और इक्वेशन नंबर एक और इक्वेशन नंबर दो को जैसे ही गुना करेंगे तो इन दोनों का मान हमारे पास आ जाएगा वन, और इसका गुना हो जाएगा तो एच स्क्वायर और बट्टा हो जाएगा ए बी। जैसे इसको गुना करेंगे तो हमारे पास प्राप्त होगा एच स्क्वायर बराबर ए बी, तो एच का मान कितना हो जाएगा, रूट अंडर ए बी हो जाएगा, और यही जिस ऑप्शन में दिया गया है वो हमारा आंसर हो जाएगा। यह अपने आप में एक कॉन्सेप्ट भी है और यह क्वेश्चन भी है, तो आप जैसे इस मतलब जिस रूप में आप इसको लीजिए, अर्थात हमारा जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं। अगला जो हमारे पास प्रश्न है कहता है कि बारह बारह सेंटीमीटर लंबी एक अनुलंब छड़ी जमीन पर आठ सेंटीमीटर लंबी परछाई डालती है। उसी समय एक मीनार जमीन पर 40 मीटर लंबी परछाई डालता है, मीनार की ऊंचाई है। देखिए ये जो क्वेश्चन दिया गया है ये लग रहा है कि हमारे पास की HEIGHT AND DISTANCE का है, लेकिन यह एक तरीके से रेशियो का प्रश्न हो जाता है। ध्यान से देखिएगा, 12 मीटर लंबी एक क्या है छड़ी है जिसकी परछाई 8 मीटर है, यह 12 है, आप बना सकते हैं ऐसे। और उसके बाद कहा है कि मीनार है जिसकी परछाई उसी समय बोला है, यानी कि जो एंगल बन रहा है ना वो सेम बन रहा है, तो आ, ये कितना है 40 है। अब ध्यान से देखिएगा, तो ये हमारे पास कटेगा तो 2 होगा, ये कटेगा तो हमारे पास 3 हो जाएगा, यानी कि अनुपात में इसको ले सकते हैं कि अनुपात 2 बराबर 40, तो अनुपात 3 बराबर क्या हो जाएगा, कटेगा, यानी कि 60 मीटर हो जाएगा। तो इसका मान जो आएगा देखिए इसी इसी अनुपात में ये भी आएगा, तो यानी कि यहां पर जो होगा 60 मीटर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर बी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं। अगला जो हमारे पास प्रश्न है, क्वेश्चन कहता है कि यदि एक सड़क की दो क्रमिक किलोमीटर शिलाओं से एक गुब्बारे के उन्नयन कोण क्रमशः 30 डिग्री तथा 60 डिग्री हो तो पृथ्वी तल से उस गुब्बारे की ऊंचाई कितनी होगी। ध्यान से समझिएगा, ये हमारी पृथ्वी हो गई, यहां पर ये गुब्बारा हो गया और ये गुब्बारा से पृथ्वी की ऊंचाई हो गई। उसके बाद बोला गया है दो क्रमिक किलो आ, किलोमीटर शिला शिलाओं, यानी एक शिला, शिला मतलब पत्थर, एक यहां पर है और एक कहीं यहां पर है, और इसके बीच में क्रमिक किलोमीटर, इसका मतलब हुआ कि यहां पर एक किलोमीटर का दूरी है इन दोनों के बीच में। उसके बाद में बोला गया है कि गुब्बारे के उन्नयन कोण क्रमशः 30 डिग्री और उसके बाद में बोलता है कि 60 डिग्री हो तो पृथ्वी तल से, यानी कि यहां से उस गुब्बारे की ऊंचाई कितनी है, यही ये गुब्बारा है, तो यहां से यहां का ऊंचाई हमसे पूछा जा रहा है। तो यह कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा रूट थ्री एक्स, तो यह हो जाएगा हमारे पास एक्स, और यह एक्स बराबर मान यानी कि अनुपात में एक बराबर इतना हो रहा है, तो यहां से यहां तक बराबर कितना हो जाएगा, थ्री एक्स हो जाएगा।
यानी कि घटेगा तो ये मान आ जाएगा हमारे पास टू एक्स, यानी कि टू एक्स बराबर वन किलोमीटर, तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा वन बाई टू किलोमीटर, और हमको मान निकालना है इसका, यानी कि रूट थ्री से इधर भी गुना कर देंगे और रूट थ्री से इधर भी गुना करेंगे तो root three by two kilometre हो जाएगा, और जिस ऑप्शन में यह दिया गया है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर ए हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं। अगला जो प्रश्न है आप पहले इसको खुद बना ही लीजिए, एकदम बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है, उसके बाद हमारे आंसर से मिलान कीजिए। कह रहा है कि एक मीनार का उसकी तली से 100 मीटर की दूरी से उन्नयन कोण 30 डिग्री है, तदनुसार उस मीनार की ऊंचाई कितनी है। बहुत ही आसानी से अब आपसे बन जाना चाहिए। यह एक मीनार है, फटाफट से बना लीजिए। अब इसके तली से कितना दूर है, 100 मीटर की दूरी पर है। तो पूछ रहा है कि मीनार की ऊंचाई ज्ञात करें और यहां पर जो उन्नयन कोण है 30 डिग्री है, बस हो गया। तो फिर क्या हो, क्या हो जाएगा, यहां हो जाएगा हमारे पास x, यहां से यहां तक का मान हो जाएगा थ्री एक्स और ये हो जाएगा टू एक्स। तो ये मान हमको दिया हुआ है रूट थ्री एक्स बराबर सौ मीटर, तो एक्स का मान कितना हो जाएगा सौ बटा रूट थ्री मीटर, और यही हमारा क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए में हमको ये दिया हुआ है। उम्मीद करते हैं कि प्रश्न समझ में आया होगा। अगर आया होगा तो आप हमें कमेंट के माध्यम से जरूर बताइए, आप अपनी राय दे सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक और बेहतर क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।